Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आलू और सूजी से बनने वाला बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को आप बच्चों की छोटी मोटी भूख के लिए या उनके टिफ़िन के लिए कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और साथ ही डालेंगे दो बड़े चम्मच सफ़ेद वाले तिल। अब इन सभी को थोड़ा सा छिटका लेंगे। अब इन सभी को एक मिनट फ्राई करने के बाद इसमें डाल देंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च को भी हम यहाँ पे थोड़ा सा मिला लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे दो कप पानी। ये नाश्ता हम यहाँ पे एक कप सूजी से बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हमने यहाँ पे दो कप पानी लिया है। इस नाश्ते को बनाने के लिए आप मेज़रमेंट के लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लें। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक और साथ ही डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। आप यहाँ पे मिर्च की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हम यहाँ पे ये नाश्ता बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखेंगे। जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाए उसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है एक कद्दूकस किया हुआ आलू। आलू को भी हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट पकने के बाद हम यहाँ पे लेंगे सूजी। यदि आपके पास मोटी वाली सूजी है तो इसको मिक्सी जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लीजिए। तो सूजी को अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको कंटिन्यू चलाते जाएंगे। सूजी को आप यहाँ पे एक साथ बिल्कुल भी ना डालिएगा, क्योंकि अगर आपने एक बार में सूजी डाल दी तो इसमें बहुत सारे लम्स पड़ जाएंगे। ये देखिए, देखते ही देखते सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है सूजी ने। तो अब हमें इसको कंटिन्यू तब तक चलाना है जब तक ये पैन नहीं छोड़ने लगता है। अब हम इसे थोड़ा सा और पका लेते हैं। सूजी एक मिनट में ही अच्छे से पक जाती है और पैन छोड़ना शुरू कर देती है। इसको पकाने के लिए हमें यहाँ लगभग चार से पाँच मिनट लगेंगे, तो ये बहुत ही आसानी से पक करके तैयार हो जाएगी। अब सूजी अच्छे से पक चुकी है तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ढक करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी बहुत ही अच्छे से और फूल जाए। तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अभी भी ये बहुत गर्म है तो हमें इसको थोड़ा थोड़ा करके फैला देना है ताकि हल्का ठंडा हो जाए। हमें इसको पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद हम इसको तब तक मचलेंगे जब तक ये डो के फॉर्म में नहीं आ जाता है। आप चाहें तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं ताकि बहुत ही अच्छा सा चिकना हो जाए। तो अब इसमें आपको कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए कितना अच्छा सा चिकना स्मूथ डो बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसको राउंड करके ऐसे ही गोल पीस बना करके तैयार करेंगे। आप इसको अब कोई भी मन मुताबिक शेप दे करके तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे हमें एक बड़ा सा पेड़ा लेना है।
और इसका एक रोल बना के तैयार करना है। फिर एक नाइफ़ लेना है। अब इसके छोटे छोटे पीसेस कट करके तैयार कर लेना है। सबसे पहले हमें आगे के थोड़े से भाग को हटा देना है। उसके बाद एक एक इंच के टुकड़े कट कर लेने हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इनको यहाँ पे कट करके तैयार कर लिया है। अब इसके छोटे छोटे एक साइज़ के टुकड़े कट करने के बाद इनको दोनों तरफ से थोड़ा सा ऐसे दबा दीजिए ताकि इसमें बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग हो जाए, नाश्ता हमारा देखने में बहुत ही अच्छा लगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसके एक साथ पीसेस बहुत सारे बना करके तैयार कर सकते हैं। ये लीजिए यहाँ पे सभी स्नैक्स यहाँ बन करके तैयार हो चुके हैं। अब इनको आप चाहें तो स्टोर भी कर सकते हैं। आप एक एयर टाइट कंटेनर लीजिए और इन्हें भर करके एक से दो हफ्ते के लिए फ्रिज में स्टोर कर लीजिए। तो ये बहुत ही आसानी से बनने वाला स्नैक्स हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इनको चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। तो अब यहाँ पे ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम एक एक पीस को लेंगे और ऑयल में डाल देंगे। तो सभी पीसेस को डालने के बाद हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेना है। जब हम इन पीसेस को ऑयल में डालेंगे तब हमें इन पीसेस को बिल्कुल भी नहीं टच करना है। जब इनका झाग थोड़ा सा कम हो जाए तब हमें इन्हें उलट पुलट करके दोनों तरफ से सेक लेना है। तो ये लीजिए यहाँ पे इसका झाग थोड़ा सा कम हो गया है। तो अब हम एक कलछी लेंगे और इसको उलट पुलट कर देंगे। जब इन पीसेस को हम बीच बीच में ऐसे थोड़ा सा स्टर करते जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा सा इनमें एक समान कलर आएगा, जो कि देखने में तो अच्छा लगेगा ही और ये बहुत ही अंदर तक अच्छे से सिक करके तैयार हो जाएंगे। अब ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इन्हें बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। ये नाश्ता हमारे यहाँ पे बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना प्यारा ये स्नैक्स हमारा देखने में लग रहा है। देखने में जितना ही प्यारा है ये स्नैक्स, खाने में उतना ही टेस्टी है। तो ठीक इसी तरीके से हम अपना सेकेंड बैच भी सेक करके तैयार करेंगे। सबसे पहले हम पीसेस को ऑयल में डालेंगे और इनको हल्के हल्के से फ्राई होने देंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही हल्का फुल्का नाश्ता है और बहुत ही कम समय में जो बन करके तैयार हो जाता है और ये स्नैक्स सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। यकीन मानिए दोस्तों, ये नाश्ता हमारे यहाँ बच्चे हफ्ते में दो से तीन बार बनवाते हैं। तो आप भी एक बार अपने बच्चों को ये नाश्ता बना करके ज़रूर खिलाएं। दोस्तों आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो बहुत ही जल्दी वाला ये स्नैक्स हमारा बन करके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं या पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फ्रेंड्स आपसे फिर से रिक्वेस्ट है, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए दोस्तों आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।
आप इस स्नैक्स को इवनिंग में चाय के साथ या टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।